चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड पार्ट। एक फर्स्ट पार्ट में अभी थोड़ी देर पहले हमने वन टू टेन क्वेश्चन को रिलीज़ किया था। चलिए कुछ और डाटाबेस से इकट्ठे किए हमने क्वेश्चन, है ना। चलिए अब आगे कंटिन्यू करते हैं बेटा। टेन तक का अपन दे ही चुके हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर इलेवन में क्या लिखा हुआ है कि अल्फा लिखा हुआ है अपने पास one square, two square, four square, eight square, ठीक है, up to ten term. Beta लिखा हुआ है summation n four such that, ठीक है, एक वैल्यू निकालनी है हमें, कुछ के वे जो अननोन था वो बना दिया है। <clears throat> चलो तो अब सबसे पहले तो इस टर्म को सिंप्लीफाई करते हैं। तो इसकी तो जनरल टर्म निकाल के देखनी पड़ेगी अपने को। चलो तो जनरल टर्म निकाल के देखते हैं इसकी। तो ये कहीं ना कहीं अपन उससे कर लें, ये वन फोर एट थर्टीन, तो फर्स्ट डिफरेंस पे क्या बन रही है एपी, ये कितना बन जाएगा थ्री, ये कितना बन जाएगा फोर, ये कितना बन जाएगा फाइव। तो फर्स्ट डिफरेंस पे एपी बन रही है, तो टी एन जो होगी वो क्या होगी, क्वाड्रेटिक होगी, A n square plus B n plus C. A B C भी तीन रिलेशन बना लेते हैं अपन, कौन कौन से तीन रिलेशन बन जाएंगे। तो टी वन, टी वन अपने पास वन है तो वन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा A plus B plus C. N की वैल्यू टू डालेंगे तो टी टू फोर कितना हो जाएगा अपने पास four A plus two B plus C, और अगर हम थ्री लेंगे तो एट, तो कितना होगा nine A plus three B plus C. तो अगर हम इससे ए बी सी तीन रिलेशन है, ए बी सी तीनों निकाल सकते हैं। तो अगर ए की बात करूंगा तो कितना आ जाएगा वन बाई टू, बी कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, सी कितना आ जाएगा माइनस वन, ठीक। तो इससे हमारे पास टी एन आ गया अपने पास, टी एन जो हमारे पास आना था इस टर्म के लिए। तो जो अल्फा की अगर मैं डायरेक्ट बात करूं तो अल्फा मेरे पास कितना होने वाला है वो देखो, अल्फा मेरे पास होने वाला है कितना, टी एन मेरे पास आ जाएगी वन बाई टू, तो ये आ जाएगा बेटा n square by two plus three by two, तो three by two n minus one का होल स्क्वायर। और समेशन कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा n equals to one to ten, ये मेरे पास हो जाएगा। ये जो टर्म हमने निकाली है ना, ये आप चाहते तो और किसी मेथड से भी निकाल सकते थे। जैसे मैं एक और मेथड की बात करूं, अगर आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया हो तो, जैसे हमारे पास एक टर्म वो भी आती है ना, जिसमें हम ऐसे लिख लेते हैं कि this is S N one plus four plus thirteen plus, जो भी आप लोगों ने पढ़ रखा हो, ये टी एन हो जाता है। फिर हम एक टर्म आगे से सब्ट्रैक्ट करते हैं, याद आता है ऐसा कुछ, ये टी एन माइनस वन हो जाता है प्लस टी एन हो जाता है। अब हम जैसे ही सब्ट्रैक्ट करते हैं तो इधर टी एन आ जाता है, इधर अपनी एन टर्म्स की कोई सीक्वेंस आ जाती है ए पी या जी पी, उसका हम सम निकाल लेते हैं, तो उससे भी अपने पास ये टी एन टर्म आ जाएगी। अब अच्छी बात क्या है कि देखो ये तो अल्फा आ गया मेरे पास, अब बीटा कितना दे रखा है, बीटा मुझे दे रखा है summation n equals to one to ten, कितना दे रखा है एन फोर। अब यहाँ समझे बेटा, या तो आप इसको अलग निकाल लें या इसको अलग निकाल लें। समेशन एन फोर तक के हमारे पास फॉर्मूले होते भी हैं। समेशन एन फोर का आपको फॉर्मूला वैसे तो कम याद रखते हैं हम, पर अगर ज़रूरत पड़े तो समेशन एन फोर का फॉर्मूला होता है n n plus one two n plus one into three n square plus three n minus one upon कितना होता है थर्टी, है ना। हालांकि चूंकि ये जनरली आप लोगों को कहाँ तक का याद रहता है, क्यूब तक का, तो इसलिए क्वेश्चन बनाने वाले ने देखो उस चीज़ को ध्यान में रखा है। और यहाँ पे उसने वैल्यू किसकी पूछी, फोर अल्फा माइनस बीटा। वो इसलिए पूछी फोर अल्फा माइनस बीटा की कि जैसे आप फोर अल्फा माइनस बीटा निकालोगे तो आपकी ये जो टर्म आएगी पहली वो कितनी आएगी एन फोर, तो ये एन फोर से एन फोर वाली टर्म क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए उसने किसकी पूछी अपने से, ये टर्म पूछी है, तो इस वजह से फोर अल्फा लिखा। अभी जैसे मान लो टू अल्फा माइनस बीटा लिखा हुआ होता ना, तो फिर आपको ये अल्फा अलग सोल्व करना पड़ता और बीटा अलग सोल्व करना पड़ता। बीटा अब आप फॉर्मूले से भी कर सकते थे, डिफरेंस मेथड से भी कर सकते थे, है ना। पर ठीक है, जो सवाल उसने बनाया उसमें इस बात का उसने ध्यान रखा कि यार किसी बच्चों को समेशन एन फोर में भी नहीं आए तो उसने फोर अल्फा माइनस बीटा लिखा, क्योंकि जब फोर अल्फा माइनस बीटा निकाला जाएगा तो ये टर्म क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। चलो इसको मैं थोड़ा सा यहाँ से हटा देता हूँ, है ना। तो अब क्या है कि टर्म में निकालता हूँ यहाँ पे, तो अब इसके लिए देखो summation four alpha minus beta, तो ये समेशन तो आ ही गया मेरा, है ना, इसका। तो समेशन कितना आ गया, एन इक्वल्स टू वन से लेके कितना आ गया टेन। देखो इसकी टर्म को देखो हम कितना की बात करेंगे, ये फोर मेरे पास है, इस होल स्क्वायर को मैं ओपन करता हूँ तो कितना आ जाएगा मेरे पास ए स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा N four by four plus B square nine by four N square plus C square minus two A B की टर्म की बात करूंगा तो टू ए बी से मेरे पास कितना आने वाला है टू ए बी, तो three by two N cube two A B plus two B C तो माइनस के थ्री एन और प्लस टू सी ए तो माइनस के एन स्क्वायर, और ये माइनस का कितना है, ये तो कंप्लीट एन फोर।
ठीक, अब अपन क्या देख रहे हैं इसमें, एन फोर से एन फोर वाली टर्म मेरी कैंसिल हो गई, तो सबसे पहले जो टर्म बची मेरे पास कितनी बची, एन इक्वल्स टू वन से लेके कितना है टेन, अंदर कितना आ गया देखिए, ये टर्म से ये टर्म तो कैंसिल ही हो गई मेरे पास। अब मेरे पास पहली टर्म कितनी आ जाएगी सिक्स एन क्यूब इस वाली टर्म से, फिर मेरे पास देखिए कितना आने वाला है, ये nine by four n square, ये एन स्क्वायर, तो कितना बचा ये five n square by four, तो फाइव एन स्क्वायर, ठीक है, एक एन की टर्म बची रही है मेरे पास, कितना हो जाएगा माइनस के ट्वेल्व एन प्लस कितना हो जाएगा फोर, ठीक है। अब उसके बाद तो करने लायक सवाल है, समेशन एन क्यूब की वैल्यू डाल देंगे, समेशन एन स्क्वायर की, समेशन एन और समेशन वन, और चारों वैल्यू पुट करते ही जो भी इसकी वैल्यू बनेगी उसको कंपेयर करेंगे तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, के की। तो थोड़ा सा मॉडरेट टाइप का सवाल है, लेकिन उसने मदद कैसे की आपको कि टर्म ऐसी बनाई कि यहाँ से आपका समेशन एन फोर क्या हो जाए, कैंसिल हो जाए, ठीक है। इसके बाद summation n cube, summation n square, summation n और समेशन वन, इन सब की वैल्यू हम क्या कर देंगे, पुट कर देंगे, ठीक है। आंसर इस कैलकुलेशन के हिसाब से हमने दे दिया आपको 353, इस कैलकुलेशन के हिसाब से इसका आंसर आता है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो स्टैटिक्स का सवाल है, ठीक है, मीडियन हमें दे ही दिया है, m है और हमें क्या निकालना है, ट्वेंटी एम निकालना है। तो इस तरह के सवाल में ये कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है और कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में हमें क्या करना होता है, कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में हमें क्या करना होता है, वैल्यू को देखना होता है यहाँ पे, ठीक है। तो एक इसमें अपने को वो निकालना पड़ेगा, सी एफ निकाल लें इसमें से। तो अगर क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में निकालूं तो कितनी आएगी, आ, ये तो टू है मेरे पास, नाइन और टू कितना हो जाएगा इलेवन, इलेवन और टेन कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, और सेवन कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स हो जाएगा यहाँ पे। तो आपको मीडियन क्लास देखनी पड़ेगी, तो एन बाई टू की वैल्यू हम निकालते हैं, तो एन बाई टू कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स अपॉइंट टू कितना हो जाएगा एटीन। तो जो मीडियन क्लास होगी वो हमारी कौन सी हो जाएगी, ये मीडियन क्लास होगी, एटीन इसी में आ रहा है एफ आई, तो ये अपने पास क्या होगी, मीडियन क्लास होगी, है ना। अब जो मीडियन का फॉर्मूला होता है वो मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है अपने पास इस डाटा के लिए, एल आ जाता है प्लस कितना होता है एन बाई टू होता है, minus cumulative frequency of preceding के लिए एम माइनस वन ले लेते हैं, अपॉन कितना होता है एफ एम होता है, और इनटू में कितना आता है एच, एच क्या होता है क्लास इंटरवल। तो एल तो क्या हो जाता है lower limit of median class, lower limit of median class कितनी है एट, Lower limit of median class कितनी है, 8, तो lower limit of median class लिख दिया अपन ने। इसके बाद एन बाई टू कितना है, 18, तो एन बाई टू एटीन लिख दिया हमने, माइनस एफ एम। अब फ्रिक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास तो हमें नजर आ ही रही है, कितनी है हमारे पास, 10 है, और उसके पहले की हम फ्रिक्वेंसी की बात करें तो वो कितनी आ जाएगी, 11 आ जाएगी अपने पास, 11 आ जाएगी यहाँ पर, है ना। क्लास इंटरवल हमारे पास कितने का है, 4 का है, और फ्रिक्वेंसी ऑफ मीडियन क्लास कितनी है अपने पास, 10। ठीक है, देख लीजिए एक बार डाटा, कुछ अपन ने 19-20 तो नहीं कर दिया, चेक करिए फटाफट, सब कुछ कंप्लीट लिखा कि नहीं लिखा, सही है। बस सिंप्लीफाई करेंगे और सिंप्लीफाई करते ही जो वैल्यू दे रखी है वो आंसर की आ जाएगी। तो कंटिन्यूस फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन का एक सवाल है, ठीक है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल है, ज़्यादा कुछ लेंथी उसने दिया भी नहीं है, मीडियन हमें निकालना है। चलिए अगले सवाल पे बढ़ते हैं। चलिए एक डिफरेंशियल इक्वेशन दी हुई है, है ना, और डिफरेंशियल इक्वेशन का क्या है, सॉल्यूशन है, ठीक है। अब वैसे तो अगर ये ऑप्शन वाला सवाल हो सकता है, और चूंकि वही हम मैंने कहा कि स्टूडेंट से जो डाटाबेस हमें मिलता है, और आप समझते हैं मैथमेटिक्स में तो फिगर बताना थोड़ा सा मुश्किल काम है, तो जो सवाल बताया गया उसके हिसाब से डिफरेंशियल इक्वेशन है। अब अगर उसको जैसे इंटीजर टाइप बनाना होगा इस क्वेश्चन को, अगर वो इंटीजर टाइप में आया होगा तो कुछ एक वैल्यू दी होगी जिससे हम क्या निकाल लेंगे, सी निकाल लेंगे, और अगर वैसे बनाया होगा तो चार ऑप्शन होंगे जिनमें से एक ऑप्शन में ये आंसर रख दिया जाएगा इसका। चलिए अब हम इसमें आगे बात करते हैं। तो इसके सॉल्यूशन में देखो क्या है, डी वाई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, इस सेक एक्स से डिवाइड कर दूं तो बेटा देखो कितना हो जाएगा, टू माइनस टू एक्स, है ना, tan x upon sine x sec x कितना हो जाएगा, साइन एक्स प्लस ये कितना हो गया मेरे पास, two x minus x square into sec x का उल्टा कितना हो जाएगा, कॉस एक्स इंटू कितना हो गया, डी एक्स। अब आप इसको देखेंगे तो इंटरेस्टिंग बात क्या है, ये देखिए ये किसका डिफरेंशिएशन है, इसका, और साइन एक्स का कितना होता है, कॉस एक्स। तो यानी कि अगर मैं इसको इंटीग्रेट करूंगा तो ये तो सीधे हो गया, देखो आपको ज़्यादा सोल्व भी नहीं करना पड़ेगा इसमें, two x minus x square into कितना हो गया, साइन एक्स प्लस सी, यही फंक्शन आ जाएगा बेटा। ऐसे डिफरेंशियल इक्वेशन बना के भी आप इसको कर सकते हैं, पर ये तो सीधा सा दिख ही रहा है ना, तो बस ठीक है, ये फंक्शन आपका लिखा हुआ है ही सही। ये देखिए ना, इसका डिफरेंस, ये इसका डिफरेंशिएशन हो गया, और cos x sine x sine x cos x, तो बस सीधे सीधे यही फंक्शन आ जाएगा। तो ठीक है, थोड़ा इनकम्प्लीट सा सवाल है बट सीधा सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए लिमिट का सवाल है, लेबनीज का इस्तेमाल नजर आ रहा है इसमें। क्या करते हैं हम इसमें, ये एन स्क्वायर एन स्क्वायर तो एन फोर से ऊपर नीचे डिवाइड कर दें। चलो तो एन फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, एन फोर से डिवाइड करेंगे तो लिमिट एन टेंस टू कितना है इनफाइनाइट, समेशन के इक्वल्स टू कितना है वन से एन, एन फोर से डिवाइड करेंगे तो ऊपर तो वन बाई एन बचने वाला है, नीचे कितना होगा one plus k square upon n square, और दूसरा कितना हो जाएगा बेटा one plus three k square upon n square. तो अब आप देखो ये क्या बनने वाला है, ये इंटीग्रेशन में बन जाएगा, जीरो टू वन हो जाएगा, ऊपर वाला डी एक्स बन जाएगा और नीचे कितना बन जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर और वन प्लस three x square. देखते ही समझ में आ गया अब क्या करना पड़ेगा, पार्शियल फ्रैक्शन। चलो पार्शियल फ्रैक्शन करते हैं। तो पार्शियल फ्रैक्शन क्या होने वाले हैं इसके, one upon one plus three x square minus one upon one plus x square. तो अब हमें कितना लाना है, इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दें यहाँ पे, तो three plus three x square, तो three x square one by two लिख दूँ आगे, देखिए सही बने partial fraction. Three plus three x square हो जाएगा, वन माइनस टू तो टू वन बाई टू आ जाएगा, करेक्ट है। अब ये तो टेन का फॉर्मूला बन जाएगा ना बेटा, दोनों दोनों टेन के फॉर्मूले बन गए बस, ठीक है। वैल्यू क्या बन जाएगा ये तो tan inverse root three x बन जाएगा, अपॉन रूट थ्री है तो रूट थ्री बच जाएगा यहाँ से, और ये क्या बन जाएगा tan inverse x. Limit put कर देंगे zero to one. Tan inverse one कितना होता है pi by four, tan inverse root three कितना होता है पाई बाई थ्री। वैल्यू डाल देंगे जो भी ऑप्शन में हमें नजर आएगा, इन्होंने टू बोला है तो टू आ जाएगा, तो वैल्यू पुट करते ही आंसर आ जाएगा। तो ये है एक्स की वैल्यू डाल देंगे वन और टू। चलो तो लेबनीज का सवाल है और definite integration as limit of sum, और आता भी है हर साल इस तरह का सवाल। तो जो जनरली सवाल अगर हम देखें तो वही पूछे गए हैं जो हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले पे बढ़ते हैं। Z equals to x plus iota y, x y is not equals to 0, satisfying the equation z square plus iota z equals to 0 z bar, then mod z square is equals to, ठीक है भाई आपका z square equals to कितना होगा माइनस आयोटा z बार हो जाएगा। अब मॉड ही निकालना है तो दोनों तरफ मॉड ले लो, और क्या है काहे को ज़्यादा वो करना, तो मॉड लेंगे तो माइनस के मॉड आयोटा का मॉड हो जाएगा, मॉड z बार हो जाएगा। तो ये मॉड z स्क्वायर हो गया, यहाँ कितना हो गया वन हो गया, इसको मॉड z भी लिख सकते हैं, तो मॉड z की वैल्यू दो आ जाएगी बेटा, जीरो और वन। अब देखो एक्स वाई तो नॉन जीरो है तो मॉड z की वैल्यू कहीं ना कहीं वन ले लें, और मॉड z वन है तो मॉड z स्क्वायर भी वन होगा, ठीक है। तो आंसर कितना हो जाएगा अपने पास वन आ जाएगा। Magnitude of mod z square equals to magnitude of mod z, उससे हो जाता है ना भाई, z into z mod z into mod z।
ठीक है, तो वन आ जाएगा आंसर इसका। तो सीधा सा सवाल था ये तो, छोटा सा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। If the length of minor axis, पढ़ लीजिए सवाल क्या दे रखा है। If the length of minor axis of an ellipse is equals to half of the distance between the foci, then the eccentricity of ellipse is। अरे ये तो बहुत आसान सवाल है, अपनी डीपीपी शीट सब में था, आप लोगों ने देखा हो तो। कई बार आता है, सीधा सा सवाल एक्सरसाइज वन में भी है अपना। If the length of minor axis of an ellipse, minor axis की लेंथ कितनी ले लूं, two B, length of minor axis is equals to half of, is equals to half of distance between foci. Distance between foci कितना होता है, टू ए ई। निकालना क्या है मुझे, एसेंट्रिसिटी निकालनी है, तो एसेंट्रिसिटी निकल जाएगी भाई। कितना हो गया, बी बाई ए किसके बराबर हो गया, ई बाई टू, तो B square upon A square किसके बराबर हो जाएगा, ई स्क्वायर अपॉन फोर। अच्छा, अब अपन एसेंट्रिसिटी के बारे में क्या जानते हैं, ई स्क्वायर कितना होता है, one minus B square upon A square. तो मैं B square upon A square की वैल्यू भी पुट कर दूं सीधे सीधे, क्यों ज़्यादा मेहनत करूं, आसान सा सवाल है। चलिए, तो ये कितना हो गया, five E square by four equals to one. तो ई स्क्वायर कितना आ गया, या ई में बोलूँ तो कितना आ जाएगा, तो ई मेरे पास कितना आ जाएगा, टू बाय रूट फाइव। ई कितना आ जाएगा, टू बाय रूट फाइव। बिल्कुल one of the answer two by root five correct है, आ भी रहा है। चलो फटाफट आगे बढ़ते हैं। तो ये तो एकदम आसान सवाल था, ठीक है। चलो नेक्स्ट, एफ एक्स दे रखा है और हमसे क्या पूछा है, one by five f dash zero is equals to, ठीक है। तो देखने से पता लग रहा है कि एफ एक्स को थोड़ा सा क्या करेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे और ऑपरेशन लग जाएंगे इसमें। तो किसी भी एक रो को बाकी दो में से सब्ट्रैक्ट कर दो, तो are to में क्या लगा दूं मैं, R two minus R one, और आर थ्री में भी क्या लगा दूं, R three minus R one. तो जैसे ही ऑपरेशन में लगाऊंगा, एफ एक्स में समझो पहली रो तो एज इट इज लिख दी मैंने, सेकेंड रो में देखो सब्ट्रैक्ट करूंगा तो थ्री जीरो और माइनस थ्री, और इसमें भी कितना हो जाएगा, जीरो थ्री और माइनस थ्री हो जाएगा। अब क्या करना बचा अपने को, अब ठीक है एक्सपेंड कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा देखो two cos four x, correct. यहाँ देखें कितना हो जाएगा, दिस माइनस दिस कितना हो जाएगा, nine minus two sine four x, इसको छोड़ा इसको छोड़ा तो ये कितना हो जाएगा माइनस नाइन, प्लस ये कितना हो जाएगा three plus sine square two x, correct, और कितना आने वाला है नाइन। अब हम देख रहे हैं कि इन सब में से कितना कॉमन आ जाएगा, नाइन कॉमन आ जाएगा, इन सब में से कितना कॉमन आ जाएगा नाइन। और देख लेते हैं क्या बन रहा है, कॉस फोर एक्स साइन फोर, अरे ये तो होल स्क्वायर बन रहा है यार भाई, ये तो कितना हो गया आपका कॉस फोर एक्स, ये कितना हो गया साइन फोर एक्स, और देखो इस साइन स्क्वायर टू एक्स को लिख दो बेटा, तो two sine square x cos square x, four होगा ना, एक टू तो अपन ने बाहर ले लिया, और प्लस कितना आ गया थ्री, तो ये किसका बन जाएगा sine square x plus cos square x का होल स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा nine into two into sine square x plus cos square x one plus three, तो कितना आएगा फोर्टी फाइव। और अगर एफ एक्स फोर्टी फाइव है तो एफ डैश एक्स कितना होगा, जीरो आ जाएगा बेटा, कांस्टेंट ही तो आएगा, तो एफ एक्स कांस्टेंट है तो एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा जीरो। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। सब डाटाबेस है बेटा जो बच्चों ने बताया, हो सकता है कि थोड़ा बहुत कुछ उन्नीस बीस सवाल हो, कहीं डाटा अलग हो, टू एक्स की जगह एक्स हो सकता है। हालांकि हम कोशिश करते हैं कि एक दो तीन बच्चों से कंफर्म करें सवाल को ताकि आपको सही से सही मिले, लेकिन फिर भी मेमोरी बेस तो मेमोरी बेस ही है, है ना, लिखा हुआ भी है। चलो एक्स और वाई जीरो टू टेन तक कुछ भी हो सकता है, then the probability of mod x minus y greater than five is, ठीक है। टोटल तो कितने हो जाएंगे अपने पास, एक्स और वाई को लेने के तरीके, एक्स लेने के कितने ऑप्शन है इलेवन, अगेन वाई लेने के इलेवन, तो कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी वन। फेवरेबल और काउंट करने हैं, चलिए तो फेवरेबल काउंट करता हूं मैं बेटा, है ना। तो अब फेवरेबल देखो कैसे काउंट कर लेंगे, mod x minus y greater than है फाइव, केस बना लें, इफ एक्स इक्वल्स टू है zero, if x equals to है zero then mod y greater than कितना होगा फाइव, then y कितना हो सकता है six seven eight nine ten, total कितने केस आएंगे five. If x equals to है वन तो मोड वाई कितना होने वाला है आपका, मोड एक्स माइनस वन, ठीक है, mod y minus one greater than five, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। तो ये आपके पास कितना हो गया mod one minus y greater than five. अब आप चाहें तो इसको सोल्व भी कर सकते हैं, और अगर वैसे ही देखना चाहे तो आपको हिट एंड ट्रायल से भी नजर आ जाएगा कि यार वाई क्या हो सकता है। देखिए आपको फाइव से बड़ा चाहिए तो ये सिक्स तो डाल नहीं सकते यहाँ पे, तो या तो वाई कितना हो जाए सेवन हो जाए, एट हो जाए, नाइन हो जाए और टेन हो जाए, तो कितने केस बनेंगे फोर। एक्स क्या ले सकते हैं टू ले लेंगे, एक्स कितना ले लेंगे थ्री ले लेंगे, एक्स फोर ले लेंगे, लास्ट वैल्यू एक्स की कितनी चली जाएगी फाइव।
x five लेंगे तो उस केस में ये कितना हो जाएगा, five minus y greater than five. तो y क्या ले सकते हैं बताइए, ज़ीरो ले सकते हैं, टेन ले सकते हैं, नहीं कुछ भी नहीं ले पाएंगे। तो ये टोटल हमारे पास कितने केस बनेंगे, पांच ही बनेंगे बेटा। तो इन पांच केसेस के लिए अगर हम सम निकालें तो मैं प्रोबेबिलिटी लिख दूं डायरेक्ट, नीचे तो कितना हो गया 121, ऊपर केस कितने हो जाएंगे five four three two one, और इंटू टू करना पड़ेगा। इंटू टू क्यों करा बेटा, आप ऐसे समझो कि x zero है तब हमने y की वैल्यू निकाली, और फिर जब y zero होगा तब भी तो x की ये सारी वैल्यू आ जाएगी। तो टोटल केस का क्या कर दिया अपन ने, डबल कर दिया। सिंप्लीफाई कर लें, कितना आ रहा है फाइव नाइन टेन फिफ्टीन थर्टी, ठीक है, thirty upon one twenty one correct है। चलिए तो केस बना के देख लिया हमने कौन कौन से इस इनइक्वलिटी को क्या कर रहे थे, सेटिस्फाई कर रहे थे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, देख लिया आपने सॉल्यूशन, आगे बढ़े। चलिए, a triangle is formed, a triangle is formed by vertices 0, 0, x, y minus x, y on xy plane. If the point this this lies on the curve this, then the maximum area of triangle. ठीक है, कर्व तो नजर आ रहा है अपने को, क्या है parabola. Y equals to minus x square क्या होता है, x square minus x square fifty four, ऊपर की तरफ कुछ ऐसा कर्व होगा। अब दो पॉइंट की बात कर रहा है बेटा, तो ये तो ओरिजिन ले लिया हमने, मान लीजिए जीरो कोमा जीरो है ना, ये तो जीरो कोमा जीरो ले लिया, एक पॉइंट ले लेता हूं मैं यहाँ पे एक्स कोमा वाई, तो माइनस एक्स कोमा वाई इधर होगा। हालांकि एक्स वाई के पॉजिटिव होने के बारे में अपने को नहीं पता है बेटा, तो हो सकता है कि नीचे भी हो, लेकिन अगर नीचे ट्राइंगल बनेगा तो भी एरिया पे तो कोई फर्क पड़ने से रहा, एरिया तो उतना का उतना ही रहेगा। ठीक है, तो अब हम अगर इसका एरिया निकालें तो एरिया कितना आएगा, हाफ बेस, बेस तो कितना हो जाएगा two x into height, height कितनी हो जाएगी, ये हाइट तो y है और y किसके बराबर है, देखिए minus x square plus fifty four. बस हो गया अपना तो काम। ठीक है, मॉड वोड लगा लेंगे, लेकिन हम तो डिफ्रेंशिएट करेंगे तो उस पर भी बहुत ज़्यादा भी ध्यान नहीं दे रहे, लास्ट में पॉजिटिव एरिया लेंगे इसे अपन। तो ये आप देखिए कितना हो गया, माइनस के एक्स क्यूब प्लस कितना हो गया फिफ्टी फोर एक्स। तो अगर मैक्सिमम मिनिमम के लिए मैं d delta upon d x निकालूं तो वो कितना आने वाला है, minus three x square plus fifty four equals to कितना हो जाएगा जीरो। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एटीन आ जाएगी एक्स स्क्वायर की वैल्यू।
तो आप देखें अगर मैं x की बात करूंगा तो प्लस माइनस कितना आ जाएगा, रूट एटीन आ जाएगा बस। तो वो जो मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू की बात कर रहा है वो इसी पे आएगा। डबल डेरिवेटिव चाहे तो चेक करें, नहीं तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये वैल्यू अगर हम इसमें पुट कर देंगे तो वो जो मैक्सिमम मिनिमम एरिया है ना दे रखा है वो आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। चलिए, तो ठीक था सवाल, ऐसा बुरा नहीं था, ठीक ठाक सवाल था, एरिया ऊपर नीचे बने कोई इफेक्ट पड़ेगा ही नहीं, ठीक है, एवरेज सवाल है। चलिए थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 19 था अपने पास। क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 क्या कह रहा है कि if x square minus seventy x plus lambda equals to zero have roots alpha beta and alpha beta belongs to N, lambda by two lambda by three not belongs to N, then find minimum value of lambda. ठीक है, चलिए क्या सवाल है, रूट अल्फा बीटा है इसके, ठीक है, अल्फा और बीटा रूट है, है ना। तो अल्फा प्लस बीटा कितना भाई, सेवेंटी, और अल्फा बीटा कितना जो हमें लैम्डा है, ठीक है, ये लैम्डा अल्फा बीटा क्या, तो इसी को मिनिमाइज मैक्सिमाइज करना है। अब देखो एक बात क्या है, इस सवाल को थोड़ा सा समझें, वैसे तो सवाल आसान है, लेकिन अब आपने अगर इसको उससे कर दिया कि भाई आपने इसको चूंकि इस चीज़ को मिनिमाइज मैक्सिमाइज करना है, बीटा की वैल्यू डाल दी सेवेंटी माइनस अल्फा और इसको डिफरेंशिएट कर लिया, तो मामला बिगड़ सकता है इसमें, है ना। क्योंकि आप ऐसे समझे, आपको ये भी तो देखना है कि ये ये क्या होना चाहिए, नॉट बिलोंग्स टू एन, ये क्या होना चाहिए, नॉट बिलोंग्स टू एन। तो इसमें क्या है कि आप वो इंटीग्रेशन वगैरह कुछ यूज ना करके ज़्यादा बेहतर है कि आप ऐसे ही देख लें, जस्ट एन ऑब्जर्वेशन, कि भाई देखो वैल्यू आपकी one zero one two three four से लेके कहाँ तक जा सकती है, सेवेंटी तक जा सकती है। भाई अल्फा प्लस बीटा कितना आ रहा है, सेवेंटी आ रहा है। अब आप ऐसा समझे इसको, मेरी बात को, कि जैसे मान लीजिए अल्फा वन है तो बीटा कितना आएगा, सिक्सटी नाइन, तो जो लैम्डा बीटा आएगा वो कितना आएगा, वन इंटू सिक्सटी नाइन आएगा। तो ये तो लैम्डा बाई थ्री तीन का मल्टीपल बन जाएगा ना। देखो लैम्डा बाई थ्री किसका मल्टीपल बन जाएगा, तीन का, तो जबकि ये तो नेचुरल नंबर नहीं होना चाहिए। तो अब आप ऑब्जर्वेशन से भी देख सकते हैं भाई वन आ नहीं रहा, टू भी नहीं आ सकता क्योंकि टू आएगा तो फिर वही लैम्डा बाई टू, टू का मल्टीपल, थ्री भी नहीं आएगा, फोर भी नहीं आएगा, जो पहली वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, फाइव। अच्छा अब आप समझें कि ये जो वर्टेक्स होगा ना, तो ये यहाँ पे मिनिमम वैल्यू ही लेगा, जैसे जैसे अपन ऊपर आगे बढ़ते जाएंगे वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। जो थर्टी फाइव है, अगर अल्फा बीटा दोनों थर्टी फाइव थर्टी फाइव हो जाएंगे तो ये अपनी कौन सी वैल्यू लेगा, मैक्सिमम। तो मिनिमम वैल्यू जो है ना वो आपकी तभी आएगी किस पे, जब ये कितना हो जाए पाँच, मतलब अल्फा फाइव हो जाए और बीटा कितना हो जाए सिक्सटी फाइव हो जाए। तो वो जो हम लैम्डा मिनिमम की बात कर रहे हैं ना, वो लैम्डा मिनिमम तभी आएगा जब ये फाइव हो जाए और ये कितना हो जाए, सिक्सटी फाइव हो जाए।
एक बार और समझाऊं ना, चलो सवाल क्या है, सवाल वैसे सीधा है भाई, ये दे दिया उसने 70। अब मैं ऐसा कहना चाह रहा हूँ कि एक तरीका हमारे पास वो भी तो होता है ना कि हम क्या करेंगे, लेमडा की वैल्यू कितने निकालेंगे, alpha into seventy minus alpha, फिर इसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे, है ना, उससे लेमडा कितना आएगा, उससे लेमडा ये 35 ही आएगा, लेकिन 35 यहाँ पे इसकी क्या होगी, मैक्सिमम वैल्यू होगी, क्योंकि अपन वो तो चेक करेंगे नहीं, डबल डेरिवेटिव चेक करें। और दूसरा क्या है कि ये natural number to natural number की बात चल रही है ना, तो फिर हमने इसको ऐसे ही देख लिया कि भाई वन है, टू बाई है, तो अगर ये टू होगा तो ये भी तो देखना है कि lambda by two lambda by three उसके मल्टीपल नहीं होने चाहिए ना। तो अगर जैसे मान लो कि अल्फा टू हो गया, तो अल्फा टू और बीटा कुछ भी हुआ, टू के साथ मान लीजिए कि फिफ्टी सिक्सटी एट हो जाएगा, तो लैम्डा तो टू से डिवाइड हो जाएगा ना, जबकि ये टू से डिवाइड होना ही नहीं चाहिए। तो इसलिए फिर हमने देखा कि यार टू नहीं हो सकता, थ्री नहीं हो सकता, फोर नहीं हो सकता, क्योंकि थ्री होते पे ही मल्टीपल चला जाएगा, फोर होते ही मल्टीपल बन जाएगा, तो जो पहली वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, फाइव। तो फाइव और सिक्सटी फाइव का पेयर बनेगा। फिर और आगे बढ़ेंगे, मान लो सेवन वाला लेंगे तो फिर मल्टीपल ज़्यादा आ जाएगा ना, तो इस वजह से यहाँ हमें क्या मिल जाएगी इसकी मिनिमम वैल्यू, तो ये कितना हो जाएगा फाइव इंटू सिक्सटी फाइव, करेक्ट है। चलो फिर और आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं ट्वेंटी वन पे। इसमें देखो क्या दे रखा है, जी एक्स हमें दे रखा है, g x is a non constant differentiable function, g dash half g dash three by two के बराबर है, और एफ एक्स ये दे रखा है हमें, ठीक है, करेक्ट है। तो हमें क्या निकालनी है, अच्छा ऑप्शन दिए हुए हैं वन टू थ्री फोर, चेक करना है, ठीक है। चलो तो ये एफ एक्स मुझे तो दे ही रखा है, एफ एक्स क्या दे रखा है देखो ये दे रखा है। तो सबसे पहले तो मुझे एफ डैश एक्स से चेक करना है, ठीक है, चेक करना है अभी, आंसर वांसर का नहीं पता मुझे, ठीक है। तो चेक करना है, तो चेक करने के लिए मैं एफ डैश एक्स निकालूं बेटा। तो एफ डैश एक्स मेरा क्या होगा, एफ डैश एक्स हो जाएगा half of g dash x minus g dash two minus x हो जाएगा। चलो तो अब अपने को जैसे सबसे पहले तो f dash one by two और एफ डैश थ्री बाई टू का चेक करना है। तो एफ डैश वन बाई टू कितना होगा, g dash one by two और जी डैश थ्री बाई टू तो zero, f dash three by two कितना हो जाएगा जीरो, थ्री बाई टू और वन बाई टू दोनों सेम दिए हो, तो पहला तो नहीं हो सकता, दोनों का सम कितना है जीरो वन, नहीं हो सकता। F double dash x for at least one value of x, तो ये तो वो चीज बन गई ना रोल्स। देखो ये जो फंक्शन एफ डैश एक्स है, ये जो फंक्शन एफ डैश एक्स है, ये एफ डैश एक्स एक फंक्शन है जो डिफरेंशिएबल होगा, कंटिन्यूअस होगा, क्योंकि उसने कहा है ना जी एक्स ही डिफरेंशिएबल फंक्शन है। तो अब अगर ये फंक्शन कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है और f of a f of b क्या है जीरो, F of a f of b क्या है, जीरो। तो फिर हम उसका नहीं यूज कर सकते रोल्स थ्योरम का। तो रोल्स थ्योरम से एटलीस्ट वन वैल्यू किसके बीच में लाई करेगी, ए टू बी के बीच में लाई करेगी। तो वन से थ्री बाई टू के बीच में कम से कम एक रूट आ जाएगा किसका, इसके डेरिवेटिव का। तो इसके डेरिवेटिव का कम से कम एक रूट मतलब एफ डबल डैश एक्स। और अगर वन बाई टू से थ्री बाई टू के बीच में एटलीस्ट वन होगा तो जीरो से टू के बीच में तो एटलीस्ट वन रूट होगा, करेक्ट है। तो ये आंसर आ जाएगा। बात समझ में आई मैंने क्या बोला? मैंने ये बोला कि भाई देखो फर्स्ट तो कैंसिल हो ही गया क्योंकि दोनों जीरो जीरो आ रहे हैं, लेकिन ये जैसे दोनों सेम आए ना, मुझे रोल्स थ्योरम की याद आ गई कि अगर फंक्शन कंटिन्यूअस डिफरेंशिएबल है और f of a f of b बराबर हैं तो ए और बी के बीच में इसके डेरिवेटिव का कम से कम एक रूट होता है। तो ये एफ डैश एक्स का डेरिवेटिव क्या हुआ, एफ डबल डैश एक्स। तो एफ डबल डैश एक्स का कम से कम एक रूट किसके बीच में जाएगा, at least one root, at least one root of f double dash x lie between one by two to three by two, और one by two to three by two के बीच एटलीस्ट वन रूट होगा, देन जीरो से टू के बीच में तो एटलीस्ट वन रूट होगा। तो बस ये आंसर आ जाएगा सेकंड। चलो और भी चेक कर सकते हैं, बट ठीक है अपना सेकंड आंसर आ गया, फिर क्या करना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 22, limit x tends to zero a e की power x square plus b cos x upon x square equals to half, then a b c की चार वैल्यू हमें दे रखी है। तो ठीक है, तो ए और बी कितने अननोन है, दो, दो अननोन निकालने के लिए कितने रिलेशन चाहिए, दो। ठीक है, तो दो अननोन निकालने के लिए दो रिलेशन। तो देखो सबसे पहले अगर आप जीरो पुट करेंगे तो ऊपर क्या बन रहा है ए, यहाँ कितना बनेगा बी, जीरो। तो लिमिट एग्जिस्ट कब हो पाएगी, लिमिट एग्जिस्ट तब हो पाएगी जब ए प्लस बी कितना होगा, जीरो। क्योंकि आप समझो अगर ऊपर वाला जीरो नहीं हुआ तो ये तो इनफाइनाइट पे अप्रोच कर जाएगा, तो फाइनाइट वैल्यू आने का प्रश्न ही नहीं। फाइनाइट वैल्यू कब गेट करेंगे हम, जब ये जीरो बाय जीरो फॉर्म बनेगी, क्योंकि जीरो बाय जीरो फॉर्म होगी तो हम सिंप्लीफाई करके आगे कुछ बोल पाएंगे ना। अगर जीरो बाय जीरो फॉर्म ही ना बनी तो फिर काम खत्म। तो सबसे पहले जीरो बाय जीरो फॉर्म बनाने के लिए इसको कितना होना पड़ेगा, ए प्लस बी को जीरो। एक रिलेशन तो ये आ गया। चलिए ठीक है, एक काम हमने ये कर लिया, ए प्लस बी हमारा कितना आ गया, जीरो आ गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा काम हम क्या करते हैं, अब चूंकि जीरो बाय जीरो फॉर्म है तो हम एल एच रूल लगा दें, एक्सपेंशन का भी यूज कर सकते हैं हम। अगर एक्सपेंशन का यूज करते हैं तो डायरेक्ट दोनों रिजल्ट आ जाते हैं मेरे पास। तो चाहे तो आप एक्सपेंशन से डायरेक्ट दोनों रिजल्ट ले आए, और नहीं तो एक रिजल्ट आ ही गया, एक एल एच रूल से ले आए। जीरो बाय जीरो फॉर्म है तो एल एच रूल लगाऊं मैं, तो ए की power x square, x square का कितना हो जाएगा two x plus b cos x का कितना हो जाएगा माइनस साइन एक्स अपॉन कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर का कितना हो जाएगा टू एक्स बराबर कितना है हाफ। अब आप जैसे ही जीरो डालेंगे देखिए एक्स एक्स टू एक्स से टू एक्स कट गया, तो ये कितना हो गया ए, टू ए हो गया।
और यहाँ देखिए क्या साइन एक्स अपॉन एक्स कितना होता है, वन, तो माइनस बी बाई टू कितना आ जाएगा, वन बाई टू। तो ए और बी में कितने रिलेशन आ गए, दो आ गए बेटा, वन एंड वन टू। तो दोनों रिलेशन से क्या निकल जाएगा, ए और बी, बस जो भी आंसर है वो आ जाएगा। तो सिंपल सवाल था, आ, आपने जीरो बाई जीरो फॉर्म बनाने के लिए ए प्लस बी जीरो, उसके बाद एल हॉस्पिटल लगा के आपने एक रिलेशन और बना लिया और ए और बी में दो रिलेशन आ गए, दोनों से बी गए। और आप चाहते तो उससे भी कर सकते थे, ए की पावर एक्स स्क्वायर का एक्सपेंशन लिख देते, कॉस एक्स का एक्सपेंशन लिख देते, तो नीचे क्या है एक्स स्क्वायर, तो ऊपर एक्स स्क्वायर से छोटी टर्म के मल्टीपल को क्या करेंगे, जीरो, तो coefficient of constant term is zero and coefficient of x x is zero, तो उससे ए और बी में यही दो रिलेशन आपको मिल जाते हैं। चलिए यही तक का डाटा है। चलिए तो ये 22 तक का आ, हमने आज का दे दिया है पेपर का। अब अगर कुछ और कलेक्ट होते हैं तो आपको फिर देंगे, अदरवाइज इस काम को अभी अपन यहीं पे ख़त्म करते हैं। चलिए फिर मिलते हैं, ओके।